नमस्कार साथियों। साथियों, बिहार के मुख्यमंत्री और जेडीयू यानी जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष नीतीश कुमार के मन में क्या चल रहा है, इसको लेकर के तमाम तरह की क्यासबाजियों का दौर अभी तक जारी है। रोज बरोज प्रत्येक दिन किसी न किसी चैनल के ऊपर कहीं ना कहीं, चाहे नेशनल हो, रीजनल हो, टीवी टीवी चैनल हो, सोशल मीडिया करने प्लेटफॉर्म हो, हर जगहों पे ये इस बात की चर्चाएँ होती है कि बिहार के भीतर महागठबंधन यानी इंडिया अलायंस, इंडिया गठबंधन अब टूटा तब टूटा। इस तरह की खबरें कुछ ही देर बाद खबर आ जाती है कि इंडिया गठबंधन में नीतीश कुमार नहीं रहेंगे। लेकिन जरा ध्यान दीजिए, नीतीश कुमार ने बाहर आकर के इस मुद्दे के ऊपर से अपनी तरफ से कोई भी कोशिशें नहीं की है कि बाहर में जो खबरें चलती है उनके ऊपर विराम लग सके। लेकिन ये बात भी उतना ही सही होता है कि नीतीश कुमार इंडिया गठबंधन के भीतर ही रहना चाहते हैं, रहना चाहते हैं और रहेंगे, ये दो अलग-अलग बातें होती हैं। और इन्हीं दोनों बातों के मद्देनजर राजनीति का वो महीन लाइन, वो मही, राजनीति का वो महीन धागा या फिर टूटता या जुड़ता हुआ या फिर मजबूत होता हुआ दिखता है। क्योंकि इस रहने की पार्टी में इच्छा होना और रहने का हालात होना दोनों बात अलग है, दोनों बातों में काफी फर्क होता है, काफी अंतर होता है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सामने संयोजक पद के लिए इंडिया गठबंधन में कहा जा रहा है कि उनके नाम के ऊपर सहमति बन गई है, कभी भी ऐलान किया जा सकता है इंडिया गठबंधन के भीतर। लेकिन बहुत बड़ा सवाल ये होता है कि इस दौर में क्या नीतीश कुमार संयोजक पद के लिए खुद इच्छुक हैं? लंबे समय से इस तरह के खबरें चलते हैं, क्यासबाजी लगाए जाते हैं, नीतीश कुमार इंडिया गठबंधन के संयोजक पद बनना चाहते हैं। कयास लगाने वाले लोग का यह भी कहना होता है कि नीतीश कुमार इंडिया गठबंधन का संयोजक इसलिए बनना चाहते हैं ताकि चुनाव के बाद की परिस्थितियों के भीतर जो हंग, जो खंडित जनादेश वाली जो स्थिति अगर बनती हुई दिख रही है, उस पूरे परिस्थिति के भीतर बतौर इंडिया गठबंधन के संयोजक देश के संभावित प्रधानमंत्री के तौर पर नीतीश कुमार की दावेदारी मजबूत हो सके। पहली बात, ये तर्क अपने आप में कहीं ना कहीं बेतुका वाली बात है। जो संयोजक होगा उसके प्रधानमंत्री पद के ऊपर दावेदारी तय होगी, मजबूत हो जाएगी। ऐसा अगर होता फिर तो अटल बिहारी वाजपेयी एनडीए के प्रधानमंत्री, एनडीए के संयोजक जॉर्ज फर्नांडिस हो जाते। अगर ऐसा होता तो यूनाइटेड फ्रंट की तरफ से एच डी देवगौड़ा, आई के गुजराल ने नहीं <clears throat> बल्कि चंद्रबाबू नायडू उसके संयोजक थे, वही प्रधानमंत्री हो जाते। अगर ऐसा होता तो उन्नीस सौ नवासी में रामोवामो के अध्यक्ष एन टी रामाराव प्रधानमंत्री होते, न कि विश्वनाथ प्रताप सिंह प्रधानमंत्री होते। लिहाजा संयोजक पद के लिए नीतीश कुमार ललायत है, संयोजक बनना चाहते हैं, संयोजक नहीं बनाए गए अब तक, इसीलिए नाराज है। इन सारे बातों के ऊपर अब दम नहीं लगता है, ये सारे तर्क कहीं ना कहीं सिरे से खारिज करने लायक है। नीतीश कुमार संयोजक बनने के लिए नहीं बनाए जाने के कारण नाराज है, इस तरह की खबरें अब कहीं ना कहीं बेबुनियाद है। नीतीश कुमार नाराज हैं नहीं है, ये सवाल उठता है। बिहार के बारे में इतने सारे तमाम खबरें चलते हैं, इन सारे खबरों के बीच बिहार के मंत्री अशोक चौधरी, नीतीश कुमार के बहुत करीबी कहे जाने वाले अशोक चौधरी पत्रकारों के बीच ये आकर के कहते हैं कि टाइगर अभी जिंदा है। इनका कहने का ये क्या अर्थ होता है, क्या मतलब निकलता है? अशोक चौधरी एक बात और कहते हैं कि भविष्य में क्या हो जाए, दो घंटे बाद क्या हो जाए, इसकी गारंटी कौन लेगा, इसकी भविष्यवाणी कौन कर सकता है। वो खुद का उदाहरण देते हुए कहते हैं कि मैं अगर देवघर जा रहा हूं, अगर रास्ते में कोई क्या मेरे साथ हो जाए, बीमार हो जाए, हार्ट अटैक आ जाए, तो फिर क्या हो सकता है, स्वास्थ्य खराब हो जाए तो कौन जान सकता है। ये बातें भी कहते हैं अशोक चौधरी। तो सवाल कहीं ना कहीं इतना भर नहीं है कि संयोजक के पद को लेकर के इंडिया गठबंधन के भीतर बहुत ज्यादा दिलचस्पी नीतीश कुमार की संयोजक पद के ऊपर है, ऐसा भी नहीं है। बात कुछ और है, नीतीश कुमार के मन में कुछ और चल रहा है और वो मन में इंडिया गठबंधन के अहित के लिए नहीं, बल्कि कहीं ना कहीं इंडिया गठबंधन, इंडिया अलायंस के हित के लिए ही चल रहा है। लेकिन इंडिया गठबंधन के लोग अगर इस बात को समझे या फिर ना समझे, इसी के बीच नीतीश कुमार की रेखाएं भी तय होनी है, रेखाएं भी खींचना है और ये इसी रेखाओं के सहारे इंडिया अलायंस के हित सोचने वाला व्यक्ति सच में कहीं इंडिया गठबंधन के, इंडिया अलायंस के फ्रेगमेंटेशन का, टूट का कारण तो नहीं बन जाएगा। फिर इन सारे सवालों के ऊपर सिर्फ एक जो सवाल होता है, वो सवाल होता है इंडिया गठबंधन के भीतर संयोजक कौन नहीं बनना देना, बनने देना चाहता। अगर गठबंधन के अंदरूनी बातों को अगर समझे तो नीतीश कुमार को संयोजक बनाने के लिए उद्धव ठाकरे पहल कर रहे हैं, कई नेताओं से बात कर रहे हैं। चर्चाएं ये भी है इंडिया अलायंस के भीतर कि उद्धव ठाकरे ने इसके लिए केसू वेणुगोपाल तक से बात की है, कांग्रेस के संगठन महासचिव से, और बात की नहीं की अपनी बात है, लेकिन चर्चाएं थी, खबरें ऐसी है और उन्होंने बात किया और सब राजी है कि इंडिया गठबंधन के भीतर नीतीश कुमार संयोजक बने। लेकिन नीतीश कुमार अगर संयोजक न बने, ऐसा कौन चाह रहा है? तो सवाल होता है कि नीतीश कुमार संयोजक बने और संयोजक न बने, इन दोनों परिस्थितियों के बीच की कहानी को जरा स्क्रिप्ट को समझने के लिए हम लोग को दिल्ली की उस मटन पार्टी पर जाना होगा जिसमें राहुल गांधी और राहुल गांधी और लाल, लालू यादव ने मिलकर के मटन बनाया था और उसकी राजनीति जो उसके भीतर जो पकी थी, कांग्रेस पार्टी एक साथ दो दो गेम में खेलती है। इस बात को कहीं ना कहीं समझना होगा। एक तरफ कांग्रेस पार्टी का कहना होता है नीतीश कुमार सर्वमान्य नेता है, सम्मानित चेहरे हैं, इंडिया गठबंधन के भीतर उन्हें पूरा सम्मान मिलेगा, उनके वजह से ही यह गठबंधन आकार ले पाया, ये बात तमाम कांग्रेस के लोग का कहना है। दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी का एक खेमा एक बात और कहता है कि पत्रकार के भीतर परसेप्शन ये बनाकर रखा जाए कि नीतीश कुमार के लिए इस गठबंधन के भीतर उनके ड्यू रिस्पेक्ट के ऊपर किसी भी तरीके के सवाल भी न उठे।
लेकिन अंदर खाने बात चलती है कि नीतीश कुमार की जो राष्ट्रीय महत्वाकांक्षाएँ हैं, वो नरेंद्र मोदी के सामने चेहरे के तौर पर आना चाहते हैं, उस महत्वाकांक्षा को कैसे दबाया जाए, उसके लिए इंडिया गठबंधन का एक खेमा यह भी चाह रहा है कि प्रधानमंत्री का चुनाव चुनाव के बाद प्रधानमंत्री का जो भी इंडिया गठबंधन को बहुमत मिले अगर तो पर, या बहुमत के करीब हुई तो सरकार बनाने का अगर न्योता मिलने की नौबतें हुई तो उस परिस्थिति के भीतर मंत्रालय भले ही अलग अलग बांट दिए जाए। कांग्रेस 2004 का रास्ता ही पकड़ ले, उन्नीस सौ छियानवे का रास्ता न पकड़े, यानी किसी को समर्थन न दे, बल्कि समर्थन ले। इस बात के ऊपर कांग्रेस पार्टी के भीतर रजामंदी है और ये ऐसा ज़रूर उसको लग रहा है कि नीतीश कुमार अगर संयोजक बन जाते हैं तो जॉर्ज फर्नांडिस या फिर चंद्रबाबू नायडू जैसे साबित नहीं होंगे, बल्कि उनकी एक्टिव पॉलिसी ने नीतीश कुमार की महत्वाकांक्षा ही नेता माने जाते हैं। बड़े पद की उनकी आकांक्षा है, भले वो खुद कुछ कहे कि वो प्रधानमंत्री नहीं बनना चाहते, खुद कहे कि मैं किसी भी रेस में नहीं हूँ, लेकिन उनकी अक्सर कहना वही था, जो किसी रेस में नहीं होता वही अंततः सबसे बड़ा दावेदार हो जाता है। विश्वनाथ प्रताप सिंह भी जनता दल के भीतर संघर्ष के जब जनादेश रामो वामो के पक्ष में हुआ था, उन्होंने खुद को होड़ से बाहर किया था कि मैं इस रेस में नहीं हूँ, लेकिन प्रधानमंत्री वही बने थे। कैसे बने, सेंट्रल हॉल में क्या हुआ नहीं हुआ, पूरी कहानी एक अपने आप में इतिहास होता है। ठीक इसी तरह से नरसिम्हा राव खुद को रेस में नहीं समझते थे, अटल बिहारी वाजपेयी भी खुद को रेस में नहीं मानते थे खुद को, मनमोहन सिंह कभी रेस में ना माने ना कभी रेस में रहे। तो फिर नीतीश कुमार जो बातें कहते हैं, जो प्रधानमंत्री बनने की रेस में वो नहीं है, इस बात को सिर्फ और सिर्फ एक ही व्यक्ति का राजनीतिक बयान समझ करके वहां पर महत्व देना चाहिए, उससे ज्यादा महत्व इसको नहीं देना चाहिए। असल बातें ये होती है कि नीतीश कुमार अपने राजनीतिक भविष्य को लेकर के, अपनी पार्टी के राजनीतिक भविष्य को लेकर के वर्तमान समय में बिहार समेत इंडिया गठबंधन और एनडीए गठबंधन दोनों की राजनीति को एक ऐसे मुहाने के ऊपर खड़ा कर दिए हैं जिसमें नीतीश कुमार जिधर होंगे अगला लोकसभा चुनाव जो है उसके नाम से तय कर दिया जाएगा। ये वही सरकार अगले लोकसभा चुनाव में बनाएगा, वो ये हालात कहीं ना कहीं बनते जा रहा है। नीतीश कुमार जो है भारतीय जनता पार्टी के साथ अगर होते तो उत्तर भारत के भीतर एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी की एक तरफा लहर चलेगी, इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता है। राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ के भीतर वो हावी है ही, भारतीय जनता पार्टी हावी है, इससे किसी को कोई इनकार नहीं होगा। पांच दस सीटें कांग्रेस जीत ले, पंद्रह सीटें अगर जीत ले वो अलग बात होती है। कांग्रेस जीत करके बीजेपी को कम कर दे ये हो सकती है, लेकिन बीजेपी की बढ़त को खत्म नहीं करेगी। हरियाणा का मुद्दे, महिला पहलवानों के मुद्दे के साथ जाकर के कहीं ना कहीं और जाट आरक्षण और तमाम बातों के साथ क्लब होते हुए एक नए स्वरूप में राजनीतिक शक्ल ले लेगा और वहां ना नीतीश कुमार सीटें घपा पाएंगे भारतीय जनता पार्टी का, ना बढ़ा पाएंगे। वहां सीटें घटाने का काम भूपेंद्र सिंह हुड्डा और कांग्रेस पार्टी खुद कर लेगी।
मूल मुद्दा उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड होता है। उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड, उत्तर प्रदेश और बिहार और झारखंड, इसमें एक लोकसभा सीटों के ऊपर भारतीय जनता पार्टी को कैसे 50 से कम किया जाए, इस रणनीति में नीतीश कुमार एक अहम राजनीतिक मोहरे साबित हो सकते हैं। इस बात की समझ इंडिया गठबंधन को भी है और इस बात की समझ कहीं ना कहीं राम मंदिर के सहारे पूरे उत्तर भारत को हिंदूमय करने की कोशिश करने वाले, राममय को बनाने में जो लोग जुटे हुए हैं, नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधानमंत्री, उनको भी इस बात का एहसास है कि राजनीति कहीं ना कहीं एक ऐसी धुरी के ऊपर खड़ी हो चली है जहां राम मंदिर का मुद्दा जो है थोड़ा ग्लैमराइज तो एक सप्ताह के लिए किया जा सकता है, थोड़ा ये मुद्दा अलग हफ्ते भर तक के लिए तो किसी तरीके से चलाया जा सकता है, लेकिन बालाकोट सर्जिकल स्ट्राइक जैसा इंपैक्ट पैदा करने की स्थिति में राम मंदिर का मुद्दा नहीं आगे बढ़ सकता, क्योंकि एक तरफ जातीय जनगणना की बात होती है, दूसरी तरफ आरक्षण बढ़ाने की बात होती है, अगली तीसरी तरफ जो है हिंदू एकीकरण की कवायद के लिए राम मंदिर का मोहरा होता है। मंदिर की राजनीति इस भारत देश में भारतीय जनता पार्टी बीजेपी को शून्य से लड़ाई की स्थिति में तो ला सकती है, लड़ाई से सत्ता की स्थिति में मंदिर की राजनीति नहीं ला सकती। इस बात को लाल कृष्ण आडवाणी ने उन्नीस सौ पंचानवे में समझ गया था। उनतीस साल पहले लाल कृष्ण आडवाणी ने इस बात को समझ गया था और अटल बिहारी वाजपेयी को का चेहरा को आगे कर दिया था। राम मंदिर आंदोलन के सबसे बड़े नायक आज जिस मार्गदर्शक मंडल के भीतर हैं, उस मार्गदर्शक मंडल में उन्हें ले जाने वाले लोगों को भी, उन्हें बैठाने वाले लोगों को भी इस बात का एहसास हो गया है कि राम मंदिर भारतीय जनता पार्टी के पूर्व कोर वोटरों को, पूर्व वोटरों को ही उत्साहित करने का माध्यम हो सकता है, उससे आगे बहुत ज्यादा इसको अहमियत नहीं मिलती है। तो फिर नीतीश कुमार जिनके साथ जाति जनगणना जुड़ा होता है, गुड गवर्नेंस का टैग लगा होता है अठारह साल से बिहार के भीतर, और आरक्षण बढ़ाने का प्रस्ताव पारित कर उन्होंने बाकायदा नौवीं अनुसूची में उन्होंने नाइन शेड्यूल में डालने का प्रस्ताव भी केंद्र के पाले में डाल दिया है। यानी कई जगहों से भारतीय जनता पार्टी के लिए राजनीतिक सरदर्द जो नीतीश कुमार बिहार के बने हुए हैं, वो अहमियत को इंडिया गठबंधन भी जान रहा है और भारतीय जनता पार्टी भी जान रही है। और इसी दौरान नीतीश कुमार क्या करेंगे, ज्यादा तो नहीं लेकिन दो तीन हफ्ते के भीतर, अगले 20-22 दिनों के भीतर पूरी राजनीति साफ-साफ दिखेगी कि लोकसभा चुनाव इंडिया गठबंधन जीतेगा फिर या एनडीए गठबंधन जीतेगा। लेकिन इन सबों के बीच नीतीश कुमार की जो अपनी चाहत है, जो महत्वाकांक्षाएं हैं, जो सबसे बड़ी चाहत है, अब उसकी बातें कि नीतीश कुमार जो है सबसे बड़ी उनकी जो चाहत है कि वो लोकसभा के साथ विधानसभा चुनाव हो जाए। वो गेंद बीजेपी के खेमे में डालना चाहते हैं कि बिहार विधानसभा भंग कर दी जाए और बिहार विधानसभा भंग करने के बाद भारतीय जनता पार्टी को ही राजनीतिक तौर पर सीधे सीधे जो है इसके लिए जिम्मेदार ठहरा दिया जाए और कहा जाए, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ही कहती है वन नेशन वन इलेक्शन, तो जेडीयू ने और बिहार सरकार ने, बिहार में इंडिया गठबंधन ने अपने तरफ से एक कदम आगे कर दिया है कि खर्च बचाना है, कुछ करना है तो चलिए साथ में चुनाव के लिए आगे बढ़ते हैं।
और कहीं ना कहीं इसके पीछे कोई कारण है कि जेडीयू के जो 45 जो विधायक है, उस 45 की संख्या को आगे बढ़ाने के लिए, पचहत्तर अस्सी करने के लिए, यानी आरजेडी के बराबर में खड़ा करने के लिए नीतीश कुमार की ऐसी कोशिश है। आरजेडी के साथ क्या समस्या है कि नीतीश कुमार की शर्तें वो क्यों नहीं मानते? आरजेडी के साथ जो है असल दिक्कत जो होता है कि अगर जेडीयू आरजेडी के बराबर में आकर के खड़ी हुई तो फिर तेजस्वी यादव के मुख्यमंत्री बनने का सपना जो है पाँच साल के लिए फिर लटक जाएगा, टल जाएगा। अगर बीच में नीतीश कुमार ने खुद से अगर दे दिया बिहार की गद्दी नीतीश तेजस्वी यादव को तो ठीक है, लेकिन पाँच सालों के लिए फिर ये मामला कहीं ना कहीं लटक जाएगा और ये मामला बढ़ के चल जाएगा नीतीश कुमार के खेमे में ही। क्योंकि एक बात, इस बात को तय ही समझिए कि अगर राजद और जेडीयू दोनों अस्सी सीटें के आसपास हो गए, बिहार के भीतर एकदम कहीं ना कहीं साफ होता है कि बिहार की तीन राजनीतिक ताकत जो है, जनता दल यूनाइटेड, राष्ट्रीय जनता दल और भारतीय जनता पार्टी, इन तीन में दो जिधर एक तरफ हो जाएगी, एक तरफा नतीजा उनके पक्ष में हो जाता है बिहार में। इस बात से कोई इनकार भी नहीं कर सकता, चाहे रा, चाहे कुछ भी रामधार चले, चाहे कोई भी और लहर चले बिहार के भीतर, लेकिन उस लहर के बावजूद भी नीतीश कुमार और लालू यादव अगर एक हैं तो एक तरफा जीत होगी उनकी। नीतीश कुमार और भारतीय जनता पार्टी एनडीए गठबंधन में अगर है तो एक तरफा जीत उनकी होगी। ये बिहार के राजनीति का जब तक सत्ता के केंद्र में यानी मुख्यमंत्री पद के ऊपर नीतीश कुमार रहेंगे, मुख्यमंत्री पद नीतीश कुमार के साथ जुड़ा रहेगा, तब तक बिहार की राजनीति के भीतर नीतीश कुमार के साथ एक ऐसा वोट बैंक जुड़ जाएगा जिस वोट बैंक के सहारे ही बिहार की सत्ता किधर जाएगी ये तय होता रहेगा। देखते रहिए। और ये तय करने के हालात में आज के समय में नीतीश कुमार है। सो तभी वो ऐसा चाहते हैं कि तीसरे नंबर की पार्टी का टैग जो उनके साथ जो लग गया है वो टैग कितना जल्दी हट जाए, क्योंकि क्यों किसी की मेहरबानी से वो मुख्यमंत्री पद के ऊपर बिहार में रहने की स्थिति में वो लंबे समय तक खींचा जाए। और लोकसभा के चुनाव एक ऐसा मौका होता है उनके लिए जहां नीतीश कुमार अपने इस जिद को कहीं ना कहीं इंडिया गठबंधन से यानी लालू यादव से भी मनवा सकते हैं, और दूसरी तरफ जो है भारतीय जनता पार्टी भी इसके लिए कहीं ना कहीं अपने लिए राजनीतिक स्वार्थ के कारण, निजी स्वार्थों के कारण कहीं ना कहीं नीतीश कुमार की इस जीत को मानने के ऊपर कहीं ना कहीं मजबूर हो सकती है। ऐसा वो सोचते नरेंद्र मोदी की सत्ता दांव पे है। लोकसभा चुनाव जब होता है तो वो स्वाभाविक सी बात है, जो व्यक्ति सत्ता के भीतर होता है सत्ता उसी के दांव पे होती है। जब सत्ता नरेंद्र मोदी के अंदर है तो उनके लिए एक एक सीट की कीमत बहुत होती है। जब एक एक सीट की कीमत होती है, बिहार के भीतर पिछले बार सत्रह सीट मिली थी और उन सत्रह सीटों में अगर लालू यादव और नीतीश कुमार एक साथ अगर लड़ गए, इंडिया गठबंधन अगर बरकरार रहा तो फिर इंडिया अलायंस की सीटें पैंतीस से लेकर के उनतालीस तक पहुंच सकती है बिहार के भीतर, ऐसा खबर चल रहा है। और ये कहीं ना कहीं हो भी सकता है संभावना। देखते रहिए। जय हिंद।